सो, यहाँ सवाल में गिवन है कि x और y दो पॉजिटिव इंटीजर्स हैं और जिसमें x जो है वो y से बड़ा है। तो ये जो एक्सप्रेशन है three x plus two y और two x plus three y जब दोनों को आप फाइव से डिवाइड करते हैं तो पहले केस में रिमाइंडर टू आता है और दूसरे में थ्री आता है। ठीक है तो कोई क्वेश्चन आया होगा क्यू सिमिलरली जब आप two x plus three y को डिवाइड करते हैं फाइव से रिमाइंडर आता है थ्री और यहाँ पे कोई क्वेश्चन आएगा, इसको आप क्यू डैश कह देते हैं। अब सिंपली आप ये देखिए कि ये जो नंबर है three x plus two y इसको आप कैसे लिख सकते हैं? Five into quotient plus remainder similarly दूसरा नंबर आप कैसे लिख सकते हैं? Five into quotient q dash plus remainder अगर आपको सवाल में पूछा है कि अगर x माइनस वाई को फाइव से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर क्या आएगा? तो देखिए, अगर आप सबको ये माइनस कर दें यहाँ पर तो ये क्या हो गया? X माइनस वाई और ये हो गया five q minus q dash और दिस इज माइनस वन तो x माइनस वाई क्या आ गया? ये आ गया। तो इसको आप फाइव से डिवाइड करिए राइट फाइव से डिवाइड करेंगे तो ये तो पूरा पूरा डिवाइड हो जाएगा रिमाइंडर जीरो आएगा क्योंकि फाइव का मल्टीपल है। और यहाँ पर क्या जीरो आ गया, ठीक है? माइनस था, ये माइनस लगा दिया। वन को फाइव से डिवाइड करेंगे रिमाइंडर आएगा वन तो ओवरऑल रिमाइंडर हो गया zero minus one that is minus one लेकिन मैंने आपको बताया था रिमाइंडर के कंसेप्ट में कि रिमाइंडर नेगेटिव नहीं होता। जब भी वो नेगेटिव आए तो डिवाइजर जो है उसको ऐड कर देना होता है तो दैट विल बी फोर तो रिमाइंडर जो एक्चुअल हुआ वो फोर हुआ एंड इट्स सिंपल.